श्रीमद् भागवत महापुराण स्कंद दस अध्याय नब्बे। श्री सुखदेव जी कहते हैं, परीक्षित, द्वारका नगरी की छटा अलौकिक थी। उसकी सड़कें मद चूते हुए मतवाले हाथियों, सुसज्जित योद्धाओं, घोड़ों और स्वर्णमय रथों की भीड़ से सदा सर्वदा भरी रहती थी। जिधर देखिए उधर ही हरे भरे उपवन और उद्यान लहरा रहे थे। पात के पात वृक्ष फूलों से लदे हुए हैं, उन पर बैठकर भौरा गुनगुना रहे हैं और तरह तरह के पक्षी कलरव कर रहे हैं। वह नगरी सब प्रकार की संपत्तियों से भरपूर थी। जगत के श्रेष्ठ वीर यदुवंशी उनका सेवन करने में अपना सौभाग्य मानते थे। वहाँ की स्त्रियां सुंदर वेशभूषा से विभूषित थीं और उनके अंग अंग से जवानी की छटा छटकती रहती थी। वे जब अपने महलों में गेंद आदि के खेल खेलती तो ऐसा जान पड़ता मानो बिजली चमक रही है। लक्ष्मीपति भगवान की यही अपनी नगरी द्वारका थी, इसी में वे निवास करते थे। भगवान श्री कृष्ण सोलह हजार से अधिक पत्नियों के एकमात्र प्राण वल्लभ थे। उन पत्नियों के अलग अलग महल भी परम ऐश्वर्य से संपन्न थे। जितनी पत्नियां थीं उतने ही अद्भुत रूप धारण करके वे उनके साथ रहते। सभी पत्नियों के महलों में सुंदर सुंदर सरोवर थे। उनका निर्मल जल खिले हुए नीले पीले श्वेत लाल आदि भांति भांति के कमलों के पराग से महकता रहता। उनमें झुंड के झुंड हंस सारस आदि सुंदर सुंदर पक्षी चहकते रहते थे। भगवान श्री कृष्ण उन जल जलाशयों में तथा कभी-कभी नदियों के जल में भी प्रवेश कर अपनी पत्नियों के साथ जल विहार करते थे। भगवान के साथ विहार करने वाली पत्नियां जब उन्हें अपने भुजपास में बांध लेती, आलिंगन करती, उस समय गंधर्व उनके यश का गान करते। बंदीजन एवं मागध आनंद से मृदंग, ढोल, नगारे और वीणा आदि बाजे बजाने लगते। भगवान की पत्नियां कभी-कभी हंसते हंसते पिचकारियों से उन्हें भिगो देती और वे भी उनको तर कर देते। इस तरह से मानो यक्षराज कुबेर यक्षिणियों के साथ क्रीड़ा करते तो विहार कर रहे हों। उस समय भगवान के अंग वस्त्र भींग जाने के कारण उनकी बड़ी बड़ी चोटियां और जूड़ों में गुथे हुए फूल गिरने लगते। इसी बहाने उनके स्पर्श से प्रेम भाव की अभिवृद्धि हो जाती, मुख कमल खिल जाते। ऐसे अवसरों पर उनकी शोभा और भी बढ़ जाती। भगवान बनमाला उन रानियों के गले से लगी हुई केसर के रंग से रंग जाते और मन में मग्न विहार में अत्यंत मग्न हो जाने के कारण घुंघराली अलकें उन्मुक्त भाव से लहराने लगती।
भगवान श्री कृष्ण उनके साथ जब विहार करते, मानो कोई गजराज हथियों से, हथनियों से घिरकर क्रीड़ा कर रहे हों। अपने अपने वस्त्र आभूषण वे नर्तकियों को देते और जिनकी जीविका केवल गाना बजाना ही होता था। परीक्षित भगवान की इस प्रकार की जो चाल ढाल, बातचीत, चितवन मुस्कान, हास विलास, आलिंगन आदि चित्तवृत्ति उन्हीं की ओर खींची रहती और उन्हें किसी बात का स्मरण ही ना होता। रानियों के जीवन सर्वस्व उनके एकमात्र हृदयेश्वर भगवान श्री कृष्ण ही थे। कमल नयन श्याम सुंदर के चिंतन में ही इतनी मग्न हो जाती कि कई देर तक चुप हो जाती, फिर उन्मत्त के समान अशब्द बातें कहने लगती। मैं उनकी बातें सुनाता हूँ, सुनो। रानियां कहती, अब तो बड़ी रात हो गई है, संसार में सन्नाटा छा गया है। सखी कहीं कमल नयन भगवान के मधुर हास्य और लीला भरी चितवन से हृदय भी हमारी तरह बिंद तो नहीं गया है। तूने रात के समय अपने नेत्र बंद क्यों कर रखे हैं? हाय हाय, तब तो तू बड़ी दुखिनी है, क्या तेरे पति परदेश चले गए हैं? हृदय भी हमारे भगवान की दासी होने का भाव जग गया है। चरणों पर चढ़ाई हुई पुष्पों की माला अपनी चोटियों में क्या तू धारण करना चाहती है? अहो समुद्र, तुम निरंतर गरजते ही रहते हो, तुम्हें नींद क्यों नहीं आती? हम समझ नहीं पा रहे कि हमारे प्यारे श्याम सुंदर धैर्य, गांधीर्य आदि स्वाभाविक गुण छीन क्यों लिए हैं। इसीलिए क्या ऐसी व्याधि के शिकार हो गए हैं हम? क्या इसकी कोई दवा नहीं? चंद्रदेव, तुम्हें बहुत बड़ा रोग राजयक्ष्मा हो गया है, इसी से तुम इतने छीन हो रहे हो, इसी चिंता में तुम मौन हो। हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो तुम हमारे हृदय भगवान को की तिरछी चितवन हमारा हृदय से पहले ही घायल हो गया है। इस तरह से बहुत सारी अठेलियां करती, एक दूसरे से बातें करती। प्रिय पर्वत, तुम तो बड़े उदार विचार के हो, तुमने ही पृथ्वी को भी धारण कर रखा है, ना तुम हिलते डोलते हो, ना कुछ कहते सुनते हो। जान पड़ता है कि किसी भी बाकी चिंता मन हो रहे हो। ठीक है ठीक है, समझ गई, तुम हमारी ही भांति चाहते हो अपने शिखरों में भी भगवान श्याम सुंदर के चरण कमल धारण करूं। समुद्रपली नदियों, यह ग्रीष्म ऋतु है, तुम्हारे कुंड सूख गए हैं, अब तुम्हारे अंदर खिले हुए कमलों का सौंदर्य नहीं दिखता।
हंस आओ आओ, भले आए, स्वागत है, आसन पर बैठो, लो दूध पियो। प्रिय हंस, श्याम सुंदर की एक कोई बात तो सुनाओ। हम समझती हैं कि तुम उनके दूत हो, किसी के बस में ना होने वाले। श्याम सुंदर सकुशल तो हैं? अरे भाई, उनकी मित्रता तो बड़ी अस्थिर है, क्षणभंगुर है। एक बात तो बताओ, उन्होंने हमसे कहा था तुम्हारी हमारी परम प्रियतमा हो, क्या अब उन्हें याद भी है? जाओ जाओ, हम तुम्हारी अनुनय विनय नहीं सुनती। जब वे हमारी परवाह नहीं करते तो हम उनके पीछे क्यों मरे? यह कैसी बात है? लक्ष्मी जी छोड़कर यहाँ नहीं आना चाहते लक्ष्मी जी को? क्या स्त्रियों में लक्ष्मी ही एक ऐसी है जिनका भगवान से अनन्य प्रेम है? क्या हम में से कोई एक भी वैसी नहीं? परीक्षित, भगवान श्री कृष्ण की पत्नियां योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण में ऐसा ही अनन्य प्रेम भाव रखती थी जी, इसी से उन्हें परम पद प्राप्त किया उन्होंने। भगवान श्री कृष्ण की लीलाएं अनेकों प्रकार से अनेकों गीतों के द्वारा गान की गई। वे इतनी मधुर, इतनी मनोहर है कि उनके सुनने मात्र से मन बलात् ही उनकी तरफ खींचा जाता है। फिर भी जो स्त्रियां उन्हें अपने नेत्रों से देखती थी उनके संबंध तो कहने ही क्या है। जिन बड़भागिनी स्त्रियों ने भगवान श्री कृष्ण को अपना पति मानकर परम प्रेम से उनके चरण कमलों को सहलाया, उन्हें खिलाया पिलाया, नहलाया, तरह तरह की उनकी सेवा की, उनकी तपस्या का वर्णन तो भला किया ही नहीं जा सकता। परीक्षित, भगवान श्री कृष्ण सत्पुरुषों के एकमात्र आश्रय उनके, उन्होंने वेदोक्त धर्म का बार बार आचरण करके लोगों को यह बात दिखला दी कि घर ही धर्म, अर्थ और काम साधन का स्थान है। इसलिए वे गृहस्थोचित श्रेष्ठ धर्म का आश्रय लेकर व्यवहार कर रहे थे। परीक्षित, मैं तुमसे कह चुका हूँ, उनकी रानियों की संख्या थी सोलह हजार एक सौ आठ। उन श्रेष्ठ स्त्रियों में से रुक्मणी आदि आठ पटरानियां और उनके पुत्रों का तो मैं पहले ही वर्णन कर चुका हूँ। उनके अतिरिक्त भगवान श्री कृष्ण और जितनी पत्नियां थीं उनसे भी प्रत्येक के दस दस पुत्र उत्पन्न हुए। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं, क्योंकि भगवान सर्वशक्तिमान सत्य संकल्प हैं। भगवान के परम पराक्रमी पुत्रों में अठारह तो महारथी थे जिनका यश सारे जगत में फैला है। उनके नाम मुझसे सुनो। प्रत्युत, अनिरुद्ध, दीप्तिमान, भानु, सांब, मधु, बृहद्भानु, चित्रभानु, वृक, अरुण, पुष्कर, वेदबाहु, श्रुतदेव, सुनंदन, चित्रबाहु, विरूप, कवि, न्यग्रोध। राजेंद्र, भगवान श्री कृष्ण के इन पुत्रों में भी सबसे श्रेष्ठ रुक्मणी नंदन प्रद्युम्न जी थे। वे सभी गुणों में अपने पिता के समान ही थे। महारथी प्रद्युम्न ने स्वामी को कन्या से अपना विवाह किया।
किया था और उसी के गर्भ से अनिरुद्ध जी का जन्म हुआ था। उनमें दस हजार हाथियों का बल था। रूमी के दौहित्र अनिरुद्ध जी ने अपने नाना की पोती से विवाह किया था। उनके गर्भ से वज्र का जन्म हुआ था। ब्राह्मणों के साप से पैदा हुए मूसल के द्वारा यदुवंश का नाश हो जाने पर एकमात्र वे ही बच गए थे। वज्र के पुत्र हैं प्रतिबाहु, प्रतिबाहु के सुबाहु, सुबाहु के शांतसेन और शांतसेन के सतसेन। परीक्षित, इस वंश में कोई भी पुरुष ऐसा न हुआ जो बहुत सी संतान वाला ना हो और तथा जो निर्धन, अल्पायु या शक्तिशाली हो। वे सभी ब्राह्मणों के भक्त थे। परीक्षित, यदुवंश में ऐसे ऐसे यशस्वी और पराक्रमी पुरुष हुए हैं जिनकी गिनती भी हजारों वर्षों में पूरी नहीं हो सकती। मैंने ऐसा सुना है कि यदुवंश के बालक को शिक्षा देने के लिए तीन करोड़ अट्ठासी लाख आचार्य थे। ऐसी स्थिति में महात्मा यदुवंशियों की संख्या तो बताई ही कैसे जा सकती है। स्वयं महाराज उग्रसेन के साथ एक नील के लगभग सैनिक रहते थे। परीक्षित, प्राचीन काल में देवासुर संग्राम के समय बहुत से भयंकर असुर मारे गए थे। वे ही मनुष्यों में उत्पन्न हुए बड़े घमंड से जनता को सताने लगे। उनका दमन करने के लिए भगवान की आज्ञा से देवताओं ने ही यदुवंश में अवतार लिया और परीक्षित उनके कुलों की संख्या एक सौ एक थी। वे सब भगवान श्री कृष्ण को ही अपना स्वामी एवं आदर्श मानते थे। जो यदुवंशी उनके अनुयायी थे उनकी सब प्रकार से उन्नति हुई। यदुवंशियों का चित्त इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण में लगा रहता था कि उन्हें सोने, बैठने, घूमने, फिरने, बोलने, खेलने और नहाने धोने आदि कामों में भी अपने शरीर की सुध न रहती। वे जानते न थे कि हमारा शरीर क्या कर रहा है। उनकी समस्त शारीरिक क्रियाएं यंत्र की भांति अपने आप होती रहती थी। परीक्षित, भगवान का चरण धोवन गंगा जी अवश्य ही समस्त तीर्थों में महान एवं पवित्र हैं, परंतु जब स्वयं परम तीर्थ स्वरूप भगवान ने ही यदुवंश में अवतार ग्रहण किया तब तो गंगा जल की महिमा अपने आप ही उनके सुयस तीर्थ की अपेक्षा कम हो गई। भगवान के स्वरूप की यह कितनी बड़ी महिमा है कि उनसे प्रेम करने वाले भक्त और द्वेष करने वाले शत्रु दोनों ही उनके स्वरूप को प्राप्त हुए। जिस लक्ष्मी जी को प्राप्त करने के लिए बड़े बड़े देवता यत्न करते रहते हैं, वे ही भगवान की सेवा में नित्य निरंतर लगी रहती हैं। भगवान का नाम एक बार सुनने अथवा उच्चारण करने से ही सारे अम्बलों अमंगलों का नष्ट कर देता है। ऋषियों के वंशजों में जितनी भी धर्म प्रचलित है, सबके संस्थापक एवं भगवान श्री कृष्ण ही हैं। वे अपने हाथ में काल स्वरूप चक्र लिए रहते हैं। परीक्षित, ऐसी स्थिति में वे पृथ्वी का भार उतार देते हैं। यह कौन बड़ी बात है। भगवान श्री कृष्ण ही समस्त जीवों के आश्रय स्थान, यद्यपि वे सदा सर्वदा सर्वत्र उपस्थित ही रहते हैं, फिर भी कहने के लिए उन्होंने देवकी जी के गर्भ से जन्म लिया है। यदुवंशी वीर पार्षदों के रूप में उनकी सेवा करते रहते हैं। उन्होंने अपने भुजबल से अधर्म का अंत कर दिया है। परीक्षित, भगवान स्वभाव से ही चराचर जगत का दुख मिटाते रहते हैं। उनका मंद मंद मुस्कान से युक्त सुंदर मुखारविंद ब्रज स्त्रियों और पुर स्त्रियों के हृदय में प्रेम भाव का संचार करता रहता है। वास्तव में सारे जगत पर वही विजयी हैं, उन्हों उन्होंने ही उनकी ही जय हो। परीक्षित, प्रकृति से अतीत परमात्मा ने अपने द्वारा स्थापित धर्म मर्यादा की रक्षा के लिए दिव्य लीला शरीर ग्रहण किया और उनके अनुरूप अनेकों अद्भुत चरित्रों का अभिनय किया। उनका एक एक कर्म स्मरण करने वालों के कर्म बंधनों को काट डालने वाला है। जो यदुवंश शिरोमणि भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों की सेवा का अधिकार प्राप्त करना चाहे, उसे उनकी लीलाओं का ही श्रवण करना चाहिए। परीक्षित, जब मनुष्य प्रतिक्षण भगवान श्री कृष्ण की मनोहारिणी लीला कथाओं का अधिकाधिक श्रवण कीर्तन चिंतन करने लगता है, तब उसकी यही भक्ति उसे भगवान के परमधाम में पहुंचा देती है। यद्यपि काल की गति के परे पहुंच जाना बहुत ही कठिन है, परंतु भगवान के धाम में काल की दाल नहीं गलती और वहाँ तक पहुँच भी नहीं पाता। उसी धाम की प्राप्ति के लिए अनेक सम्राटों ने अपना राजपाट छोड़कर तपस्या करने के उद्देश्य से जंगल की यात्रा की है। इसलिए मनुष्य को उनकी लीला कथा का ही श्रवण करना चाहिए। श्रीमद् भागवत महापुराण स्कंद दस अध्याय नब्बे समाप्त हुआ। अगले अध्याय में हम आपसे कल मिलेंगे। हर हर महादेव। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।